नमस्कार आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज का डिजिटल चैनल इन खबर साथ आपके मैं हूँ शालेनी कपूर तेवारी बात आज हम करने वाले हैं इंकम टाक्स रिटर्न फाइल करने की जिसकी लास्ट डेट है 31 जुलाई मतलब काउंडाउन शुरू हो चुका है और देखे कावत है कि काल करे सो आज कर आज करे सो अब बहुत जादा वेट करने के आपको जरूरत है नहीं आखरी दिन तक इंतजार मत कीजे क्योंकि आखरी दिन वेबसाइट के ओपर बहुत जादा ट्राफिक होता है बर्डन बहुत जादा होता है और ऐसे में आपको दिक नहीं रहता है इसी लिए income tax return अगर आपको file करना है तो उसकी शुरुआत आज ही कर दें और देखें एक सवाल लोगों के जहन में बहुत आमसा रहता है कि अगर मेरी taxable income नहीं है शूने देंदारी अगर मेरी है तो भी क्या मुझे ITR file करना होगा वेल इसका जवाब हा में है क क्यूंकि income tax return file करना और income tax देना ये दो अलग-अलग चीज़े है इन्हें क्लब मत कीज़े आप आपकी अगर tax देंदारी शूने है आप income tax देने के दारे में नहीं आते हैं धाई लाग से कम आपकी income है तो ये बताना सरकार को आपका ही काम है income tax return file करना बहुत आसान शब्द क्योंकि हो सकता है कि आपकी salary तो धाई लाग के अंदर हो लेकिन आपको rent से income कहीं से मिल रही हो हो सकता है share market में आपने invest किया और वहां से आपको आई हो रही हो तो ये तमाम चीज़े government तक पहुँचाना कि मेरी salary मेरी जो total income है वो धाई लाग के अंदर ही है या मेरी tax यह बताना आपका ही काम है तो income tax return आपके लिए file करना बेहत जरूर है अब late payment की भी हम बात कर लेते हैं कई बार ऐसी परिस्थितिया होती है जब आप तैस समय पर नहीं दे पाते हैं tax तो यह मैं आपको बता दूँ इसके बाद आप ITR file तो कर सकते हैं लेकिन जुर्माने के साथ आपको करना होगा बिन जुर्माने के काम आप नहीं कर सकते हैं पांच लाग के अंदर अगर आपकी income है तो आपको जुर्माना maximum 1000 रुपे तक देना होगा लेकिन पांच लाग से जादा अगर आपकी आए है तो 31 जुलाई के बाद 31 दिसमबर तक आपको देना होगा काम नहीं किया तो आपको मौका नहीं मिलने वाला आगे यह लासट डेट है तो वो काम क्यों किया जाए टेक्स तो आपको भाना ही बिना जुन्बाने के ही भर दें, 31 जुलाई के अंदर ही भर दें बड़ी बात, 5 लाख तक आईवानों को टैक्स नहीं देना है इस बात का जिक्र इंटरिम बजट में ही कर दिया गया था तो अगर आप ये सोच रहा है कि 5 लाख तक आपकी आए है इसलिए आपको टैक्स नहीं देना पड़ेगा तो मैं बताओं आप ये घलत सोच रहे है क्योंकि ये जो नई बात सामने आई है ये assessment year के लिए है चलते चलते एक चीज़ मैं आपको और बताओ पहले 2 साल का भी लोग income tax return एक साथ फाइल करते थे अब ये चीज़ पॉसिबल नहीं है अब जो साल है उसी साल में आप income tax return फाइल कर सकते हैं अगर आपने ये नहीं किया तो आगे ये आपको मौका नहीं मिलेगा दूसरी चीज़ 5 लाग तक वारी बात क्योंकि हमने एंटरिम बजट में ही देखा कि आलान तो कर दिया गया था कि 5 लाग तक अगर आपकी इंकम है तो आपको टैक्स नहीं बना पड़ेगा मैं याद दिला दूं ये जो अगला जो असेस्मेंट एर है 2019-20 इसके लिए है जो फैनेंशल इयर 17-18 जिसके लिए आप आई टियार भर रहे है उसके लिए नहीं है पांच लाग तक अगर आपकी सैलरी है आपको टैक्स नहीं बना पड़ेगा ये असेस्मेंट एर के लिए है 17-18 के फैनेंशल इयर के लिए नहीं है तो अभी तक जैस कियो तो लाइक करें इनकबर चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें